विल्कम बाक तो आवर यूटूब चैनल दे लेजी राइडर एंड रिसेंट्ली हमने परचेस किया यह इंटर कॉंप सिस्टम एंड इस वीडियो में हम इसको सेट अप करने वाले हैं अपने हेलमेट में अपने हेलमेट भी नया परचेस किया है एंटी थंडर 4 एंड इसका एक वीडियो हम लोग प्रोपर डिव्यू वीडियो इसका भी बनाएंगे और इस पर नया सेट अप भी करेंगे गोप्रो का उसका वीडियो आएगा उसके लिए आप हमारे यूटूब चैनल सब्स्राइब कर सकते हो एंड इस वीडियो में हम फि इसका बहुत कम डिव्य वीडियो अब लेवले में फिशर बहुत कम हैं जो फिचर है वह सेना में जो आता है जो थोड़े कोश्म आते हैं इसे इसके पावर्ड जो पावरे ब्लू आमद है वींटर कवं आता है See 30 करके है उसका इंटर कॉम जो कि मुझे लगता है कि उसी का सब कुछ इसमें दिया हुआ है इसका प्राइसिंग 85 और 8500 इसका प्राइसिंग 11000 जिसे कि आप प्राइसिंग देख सकते हो 10999 आइसके फिचर से यहां पर देख सकते हो तो म्यूजिक टीविस कनेक्ट आप कॉल नैविगेशन ब्लूथ 5.1 राइट ग्रीड क्या होता है कि टेकनलोजी है जिसे कि आप अधर राइडर के पास भी अगर यह इंटर कॉम हो तो आप उनसे कनेक्ट कर सकते हो और इसका जो लिमिट है वो 20 राइडर को एक साथ कनेक्ट कर सकता है और हम तो 20 राइडर नहीं हम लोग दो ही लोग राइड करते हैं तो हम लोग दो एक और इसको हो सकते हो इन फ्यूचर हम लोग मंगवाएंगे और गूगल एसिस्टेंट एंड सीरी इनेबल है और ऑडियो वीव पता नहीं यह क्या है मुझे भी नहीं बता मैं ब इसके बाद मैगनेटिक है यहां पर आप देख सकते हो लामा यूडू ले लद्दाक इंडिया लामा यूडू का यह पिक्चर है और यहां पर स्मार्ट कनेक्ट यह इंटर कॉम है में अब इसको खोलना पड़ेगा तो ऐसा कुछ पैकिंग है एंड हाँ इसमें साउंड ज अब इसको निकालते है यह माइग है इन यह दोनों किये दोनों कर सकते हो इसको needed कर सकते हो औरूकर आप चार्ज बोद्धा करने तो यह आप नहीं निकलेगा यहां से लॉक हो गया और इसको निकालने के लिए आपको सिंपली इसको हटाना है पहले इसको बड़ा ही ताइथ है ऐसे निकालना है यहां पर आपको चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है और गुड तिंग की टाइप C है और इसका क्वालिटी कर सकते हो इसका यह है एंड यह एंटीना के तरफ ही काम करता है तो इसे आप ऐसे उठा सकते हो इसे यह देखो अच्छा यहां पर लॉक है यह इसको थोड़ा सा ऐसे साइड करो यह अपने आप निकल जाएगा इससे जब अरदस्तिय से खोलने है बोसिस का राता यह देख है आपके बस दोनों ओप्सन है या तो आप चिपकाना चाहो तो चिपका दो या फिर मैनुवली आप इसे इंसर्ट कर दो वह मैं आपको भी दिख लाओंगा उसके बाद यह वारिंग केवल की कॉलिटी अच्छी है यहां पर टीवेस का बैचिंग है यहां टीवेस देख स ले और सबसे इसको सीधा कर लेंगे मतलब लूज कर लेंगे एंड उसका द आपको देखना है कि आपको लगाना का है एंड मुझे यह जगा पर्फेक्ट लगडा था उसके लिए पहले सबसे प्रदिंग भी हटाना ही पड़ेगा तो चलो पहले पैडिंग हटाते हैं यह जो मैंने बोला था ना कि इसमें अलेडी स्पेस होता है जो भी आप स्पिकर लगाना चाहो या फिर माइक वगरा जो भी हो तो यह यह आपर कवर्ड है मुझे बस सिंप्ली इसे रिमूव करना है यहां से देखो तो इसे बस हटाना था सेम इधर भी है इसे भी मैं हटा दे इसे ऐसे यह हो गया एंड उसके बाद अब राइट साइड में भी सेम वही प्रोसेस होगा एंड इसके उपर से स्पिकर लगता है एंड जो मैंने अगर यह गैप कुछ जादा हो तो वह गैप फिल करने के लिए आप यह लगा सकते हो अगर आपको लग रहा है कि आपके का पास ही आवाज आना चाहिए तो उसके लिए है यह लग चुक है स्पिकर और यह वाइडिंग अंदर ही रहेगा कोई दिक्रत नहीं से तो माइक के स्पेस हमने यहां पर मेजर किया है पैडिंग लगा के हमने देखा था कि यह उंचा उंचा न लगे एंड लगा के देखी कि देखे हैं कि यहां पर इसे में चिपका लिया तो यहां पर मैंने लगाने का सोच है क्योंकि यहां पर अच्छा जगह पीछे भी मैं लगा सकता था बड़ पीछे उतना स्पेस है नहीं आट यह काफी पिछे हो जाएगा एंड जैसे मैंने यह आपको यह टाईड मैं इस पर जादा ट्रस्ट करूंगा खर आप उस पर भी ट्रस्ट कर सकते हो क्योंकि 3M का टेप हम लोग मांट में तो यूज करते ही है काफी अच्छा होता है वह तो यहां पर मुझे सही लगड़ाई है इसके यहां पर इसे टाइट कर देते हैं इतना सब कुछ होने के अब सिंप्ली इसे कनेक्ट करना है एंड यह हो गया देखो बस यह तार बहर है एंड इसी से पुड़ा जाएगा अंदर ऑडियो सिस्टम बगारा जो भी है कि पुलीस पूछे तो बोल देना नेविगेशन के लिए हैं मालम है तरह बाप को मां से का चल बाकि है यह इलीग लगाने के बाद भी हमें हैसास हुआ कि सायद हमें इस बार कोड को स्कैन कर लेना चाहिए क्योंकि इसमें कोई भी यूजर मैनुवल नहीं है तो अब देखते हैं स्कैन करके एंड यहां पर S20X NOVR 85 करके आ गया है एंड हम लोग गलती क्या करे थे हम इसको पूरा प्रेस कर कर रहे थे बाद प्रेस करके ओल नहीं करना था बस प्रेस करके छोड़ देना था एंड बिल्कुल भी कमफर्टेवल ऐसा कुछ लगनी रहे कि हमने कुछ लगाया इसमें इसको फुली टेस्ट करने के बाद हम इसका एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे कैसा इसका अच्छा रिवियू देंगे एंड इस हेलमेट का वी एक रिवियू मिलेगा और तो क्योंकि अभी ऐसे कुछ बोलना में ठीक नहीं है क्योंकि कैसा प्रोड़क्ट नहीं है अभी मैंने ठीक से यूज भी नहीं किया तो एक अच्छे से प्रोपर यूज करके इस वीडियो बनाएंगे इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं आप सब्स्त्राइब कर लूग आपको वीडियो अच्छा लगए और भी हमारे चैनल वीडियो वह आप विजिट कर सकते हो एंड मिलते है नेक्स वीडियो में थांक्स वर वाचिंग सब्स्राइब फर मोर और कोई